नमस्कार, यूनिवर्सल न्यूजमा आपका सूवथ है मथ्वरा के सिर्फरी आशिक ने अपनी प्रेमिका से ब्रेकप के रदिया सिर्फरी आशिक ने यूफ्ती पर चाकूँ से हमला कर दिया टीपपर हुए हमले के बाद पुलिस मोखे पर पहुँझ गई और गायल यूफती के इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया और हमला करने वाले आशिक की योगी सरकार महिलाओ की सुरक्षा के भले ही लाक दावे करती हो मगर यूपी में महिलाओ से छेड़चाड और आत्म गाती हमले कम होने के नाम नहीं ले रहे इस तरह का मामला सामने आया मंगलवार की देर शाम मत्रा के सहर कोतवाली इलाके की कृष्णा नगर पुलिस चोकी इलाके में हाईवे प्लाजा में एक शोप पर काम करने वाली यूफती पर आशिक मिजाज सिर्फरे लड़के ने उस समय चाको से हमला कर दिया जब वो हाईवे प्लाजा से छुटी कर अपने घर जा रही थी पताल में बैड पर जिंद्गी और मोद के बीच जूजती ये है जूही की दोस्ती कृष्णा यादव नाम के एक लड़के से थी जो कुछ दिन पूर्व ब्रेक अप हो गया फिर क्या था सिर्फरे आशिक कृष्णा ने जूही की एक तरफा प्यार हासिल करने सा संबंध ना रखने पर जान से मारने की धमकी दे डाली और मोक का पाते ही चाको से उस पर हमला कर दिया सिर्फरे आशिक क्रिष्णा ने एक दो नहीं बलकी पूरे पांच चाकू मार कर जुही के पेट को छन्नी कर दिया जिससे जुही गटना इस्तल पर ही बेहोश होकर गिर गई मोके पर मुझूद लोगे ने जुही को अस्पतल पहुचाया और जहां डोक्टर ने उसकी हालत गंबीर देखते हुए हाईयर सेंटर के लिए रैफर कर दिया मोके पर पहुची पुलिस ने तारी गटना की जानकारी कर पीडित की मा की तहरीर पर आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्च कर जाच में जुट गई है मगर फिलाल पुलिस इस पूरे मामले पर कुछ भी बोलने वे बताने को तयार नहीं है